बिहार की 70 रूड़ पाटी चंता दल उनाइटेड क्या बड़ी तूट की तरफ पड़ रही है? साइद इस बात कान देशा बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार को भी हो गया है। तभी तो उन्होंने यह बास सिधे तौर पर कह दिया कि जिसको जहां जाना है जाए मुख्यमंत्री ने ये बाते आज उपेंद्र कुस्वहा के संबंद में कही है। सीम नितीश ने जदियू संसदिये बोड के अध्यक्ष को दो टू कह दिया है जिसको जब जाना हो जितनी जल्दी जाना हो चला जाए हमने किस किस को नहीं बढ़ाया। दरासल जदियू और आरजडी के गडबंधन में सरकार बनाने के बाद से ही एक चर्चा चल रही है। कहा जा रहा है कि आरजडी में जदियू का विलाय हो जाएगा। बीजेपी के नेता लगतार जदियू और आरजडी के मरजर को हवा देते आ रहे हैं। इसी बीच उपेंद्र कुस्वहा ने पागी रुख अख्तियार कर लिया। उन्होंने सीधे सीधे सीएम नितीज से ये सवाल पूछ लिया कि आखी जदियू और आरजडी के बीच क्या डील हुई है। कुस्वहा ने सीधे तोर पर ये नहीं कहा कि जदियू का आरजडी में विलाय हो जाएगा। लेकिन इस बा अंगलवार को कहा कि जदियू कमजोर हुई है। मुझे नितीज कुमार से दूर करने की साजिस चल रही है। इसको लेकर उन्होंने पाटी नेत्रित्तों पर भी सवाल खड़ा कर दिया। यही नहीं। जदियू संसदिये बोर्ट के अध्यक्ष ने इससे पहले एक और कमे संपर्क में है। उपेंदर कुछ वहा कि ओर से लगतार जारी ब्यान बाजी पर ही आपनितीज कुमार ने पलटवार किया है। उन्होंने सीधे तोर पर कह दिया जो जाना चाता है चला जाए। नेता आते जाते रहते हैं। वो जितना जल्दी जाना है चले जाए। मुख संपर्क में जाना जाते हैं वही ऐसा बोलते रहते हैं। क्या कीजिएगा। अरे किस किस को कितना बढ़ाए हम। कौन कहां चला गया। जाने दीजिए। जिसको जब जाना है जितनी जल्दी जाना है। जब मन करे वो चला जाए। तो उपेंदर कुछ वहा के जुबानी अटाइक के बाद अब जदियू में जैसे घमसान सा छिड़ गया है। बड़ा सवाल यही है कि आखिर कुछ वहा पार्टी से कब जा रहे हैं। इस पर मुख्य मंत्री निदीश कुमार ने भी अब टिपनी कर दी है। उन्होंने सीधे तोर पर कह दिया है कि जिसको जहां चला जाए। लेकिन इसके माइने आखिर क्या निकाला जाए। क्या सच में जदियू का राद्यवत में विलय होने जा रहा है। क्या उपेंद्र कुछ वहा की जो भविसुवानी है जो सवाल उन्होंने किया उसमें कितना दम है। यह सबसे बड़ा सवाल फिलहाल बिहार क सामने है।